Hey guys, welcome back to the channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑडियो की। जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी कि Harsh Beniwal, Amit Badhana जैसी वीडियोस कैसे शूट करते हैं। तो उस पर मुझे काफ़ी इस चीज़ को लेके कमेंट्स आए कि ऑडियो के ऊपर हम कैसे काम करें, हमारी वीडियोस में ऑडियो अच्छी नहीं आ पाती। तो ये जो बड़े बड़े क्रिएटर्स हैं, Harsh Beniwal, Amit Badhana, Ashish Chanchlani, ये लोग ऑडियो पे किस तरीके से काम करते हैं और कैसे रिकॉर्ड करते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले कुछ ऐसे माइक्स, कुछ ऐसा सिस्टम जिनकी वजह से आप अच्छी ऑडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे अपनी वीडियो के लिए। इस वीडियो में
ये इस समय आप जो ऑडियो सुन रहे हैं ये है डायरेक्ट कैमरा में, इस पे कोई माइक नहीं लगा हुआ इस समय। मैं रिकॉर्ड के लिए, प्रूफ के लिए साथ के साथ ये भी दिखा दूं कि इस समय कोई माइक नहीं लगा हुआ कैमरा पे, जो आप ऑडियो सुन रहे हैं बाय डिफ़ॉल्ट कैमरा की है। तो आप समझ सकते हैं कि आसपास की भी कितनी आवाज़ आती है या फिर इको कितनी ज़्यादा आती है। तो कैमरा की जो बाय डिफ़ॉल्ट ऑडियो होती है या फिर जो फ़ोन की बाय डिफ़ॉल्ट ऑडियो होती है वो हम काफ़ी दूर से रिकॉर्ड करते हैं, जिसकी वजह से वो अच्छी नहीं आ पाती। तो इसकी वजह से हमें माइक्स की ज़रूरत पड़ती है अच्छी क्वालिटी की ऑडियोज़ के लिए।
अब सबसे पहले बात करते हैं कि ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए हमें कैसे कैसे डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ सकती है या फिर अच्छी क्वालिटी की आवाज़ रिकॉर्ड करने के लिए हमें कौन से माइक की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहला और सबसे बेस्ट ऑप्शन हमारे पास होता है हमारा फ़ोन। अगर आप एक फ़ोन से वीडियो बना रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए कि आप दूसरे फ़ोन के साथ सिंपल ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकें अपने फ़ोन से।
ये जो ऑडियो आप सुन रहे हैं इस समय, ये है मेरे फ़ोन की रिकॉर्डिंग। अगर तो आपको सिंपल खड़े होकर वीडियोस बनानी है, आपके पास कोई माइक नहीं भी है, तो आप अपने फ़ोन से भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। जो बाय डिफ़ॉल्ट कैमरा की जो ऑडियो है उससे बेटर रिजल्ट आपको इसमें मिल जाएगा कि आप सिर्फ अपने फ़ोन में ऑडियो रिकॉर्ड अलग से कर लीजिए, जिससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा।
और उसके बाद सेकंड ऑप्शन आता है कि आप एक सस्ता सा माइक ले सकते हैं, रोड का या बोया का, कोई भी एक कॉलर माइक ले सकते हैं या कोई भी लोकल कंपनी का भी, जिसको आप अपने कैमरा में कनेक्ट कर सकते हैं, जिसकी तार होती है। लेकिन उसके साथ सिंपल एक प्रॉब्लम आती है कि ना तो उसमें ज़्यादा बेटर हमें आवाज़ मिलती है, ना हमें ज़्यादा बेटर नॉइज़ कैंसिलेशन मिलती है। हमें 500 से 1000 की रेंज में माइक तो वो मिल जाता है, लेकिन उस माइक में ये प्रॉब्लम रहती है कि वो इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं है। ऊपर से उसकी एक तार होती है जो हमें उससे ज़्यादा दूर हम जा नहीं सकते, उससे ज़्यादा डिस्टेंस हम कुछ वीडियो में बना नहीं सकते। दूसरा और सबसे बेटर ऑप्शन, सबसे बजट वाला ऑप्शन हमारे पास है कि अगर आप तो टेक वीडियोस बनाते हैं या फिर एक कमरे में वीडियोस बना रहे हैं या खड़े होकर वीडियोस बना रहे हैं किसी चीज़ के रिव्यू के बारे में या किसी चीज़ के बारे में बात करते हैं, तो आपके पास मोबाइल से दूसरा सेकंड बेस्ट ऑप्शन है कि आप 1000 से 2000 की रेंज में बोया का माइक ले सकते हैं या फिर रोड का माइक आप ले सकते हैं 4 से 5000 की रेंज में, जिसमें आप इस तरीके से अपने मोबाइल में कनेक्ट करके अच्छी क्वालिटी की ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसकी जो क्वालिटी है ये स्पेशली यूज़ करते हैं व्लॉगर्स या फिर जो पास की वीडियोस बनाते हैं, कैमरा को पास में हाथ में पकड़ के वीडियोस बनाते हैं, उनके लिए ये माइक एकदम परफेक्ट है।
अगर हम बात करें तो कैमरा से मैं करीब एक हाथ की दूरी पे हूँ, एक हाथ से थोड़ा सा ज़्यादा है, और ये इसकी ऑडियो है। अगर आप तो कैमरा के पास में है या आप व्लॉगिंग करते हैं कुछ इस तरीके से पास में आके, तो आपके लिए ये माइक काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की ऑडियो आपको बजट में मिल जाएगी। अगर तो आपका बजट इससे थोड़ा ज़्यादा है तो आप महंगे में बीस पच्चीस हज़ार के रोड के भी माइक आते हैं, रोड माइक प्रो प्लस, वो पच्चीस हज़ार तीस हज़ार की रेंज में आते हैं। उसमें डिस्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा आप यूज़ कर सकते हैं, उसमें थोड़ी सी ऑडियो की क्वालिटी बेटर होगी, बट इतना वर्थ इट मुझे नहीं लगता, स्पेशली जो नई वीडियोस बना रहे हैं, नए नए वीडियोस बनाना शुरू करा है जिन्होंने, उनके लिए ये माइक ब्लॉगर्स के लिए स्पेशली काफ़ी अच्छा है। और तीसरा सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है हमारे पास वायरलेस माइक्स का, जो ज़्यादातर बड़े-बड़े क्रिएटर्स यूज़ करते हैं, जैसे कि Harsh Beniwal, Ashish Chanchlani. इन लोगों के पास बजट भी है जो अच्छे माइक्स यूज़ कर सकें, या फिर अगर आपके पास बजट नहीं है इन लोगों की तरह, तो आप सस्ते में इस तरीके के माइक ले सकते हैं जो आपको पंद्रह से बीस हज़ार की रेंज तक या फिर दस बारह हज़ार की रेंज में भी मिल जाते हैं। तो उनमें से एक बहुत ही बेटर ऑप्शन है बोया के माइक्स आते हैं। इस समय मैं अपने फ़ोन की रिकॉर्डिंग के साथ साथ ये पंद्रह सौ की आवाज़ की रिकॉर्डिंग है, साथ में मैं एक बारह हज़ार के माइक पे भी ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, बोया का डब्ल्यू एम एट प्रो। ये वायरलेस माइक है जिसका ऑडियो रिसीवर है मेरे कैमरा पे लगा हुआ है और दूसरा रिसीवर मेरे पास हाथ में है। इसको मैं जेब में डाल के ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ और जो रिकॉर्डिंग आप इस समय सुन रहे हैं वो इसी वायरलेस माइक से है। इसी के साथ अगर मैं कंपैरिजन करके दिखाऊं, थ्री टू वन, ये जो ऑडियो आप सुन रहे हैं ये मेरे इस माइक से रिकॉर्ड की जा रही है, जिसमें मेरे हाथ में फ़ोन में मैंने कनेक्ट कर रखा है। दो हज़ार से ढाई हज़ार की रेंज में ये आपके पास माइक आपके फ़ोन में आप कनेक्ट कर सकते हो, ये है। और अब जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो है बोया के wireless mic W M eight pro की। तो जितना क्वालिटी का फ़र्क है जो आपको दिखाई दे रहा है वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके पास कितने बेटर ऑप्शंस हैं। अब फ़ोन में रिकॉर्डिंग करने का एक नुकसान ये है कि अगर आपको वाइड एंगल शॉट्स लेने हैं या फिर आपको स्केच वीडियोस बनानी है तो आप हर बार हाथ में फ़ोन रिकॉर्डिंग इस तरीके से नहीं कर सकते, क्योंकि वीडियो में वो अच्छा नहीं लगेगा। और वहीं पे अगर हम बात करें डब्ल्यू एम एट प्रो की वायरलेस माइक्स की, तो ये आप अपनी जेब में डाल सकते हैं, जैसे दूसरे क्रिएटर्स जेब में या बैक में आप लगा सकते हैं। इस समय मैं अपने कैमरा से करीब 20 फुट, 20-22 फुट की दूरी पे हूँ और ऑडियो आप सुन सकते हैं कि एकदम क्रिस्टल क्लियर है। माइक को मैंने हाथ में पकड़ रखा है, आप चाहो तो इसको ट्रांसमीटर कैमरा पे लगा हुआ है, रिसीवर मेरे हाथ में है, आप इसको जेब में डाल के आप जेब में डाल के माइक को टी शर्ट पे टी शर्ट पे कुछ इस तरीके से लगा के बात कर सकते हो, जिससे ना तो माइक आपकी वीडियो में दिखेगा और आपको ऑडियो क्वालिटी भी एकदम प्रोफेशनल मिलेगी। तो यहाँ पे फ़र्क पड़ता है बस ऑडियो की क्वालिटी के साथ साथ थोड़े से प्राइस रेंज का।
अब अगर हम बात करें तो और एक्सपेंसिव माइक जाने की, तो रोड का आप माइक ले सकते हैं वायरलेस, वो आपको 30 से पैंतीस हज़ार की रेंज में मिलेगा, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं है एज ए क्रिएटर। जो भी आप नए नए शुरू कर रहे हैं YouTube वीडियोस बनाना, तो 10-12 हज़ार की रेंज तक का अगर आपको एक्सपेंसिव से माइक भी लेना है तो बोया का माइक काफ़ी बेटर है आपके लिए। तो हमारे पास जो वायरलेस माइक्स है, इसमें ऑडियो के लिए हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस है कि हम नॉइज़ कैंसलेशन कितनी ज़्यादा करना चाहते हैं, कितना ज़्यादा हम बैकग्राउंड नॉइज़ लेना चाहते हैं, कितनी आवाज़ हम बढ़ाना चाहते हैं, कितनी कम करना चाहते हैं। तो ये चीज़ों का फ़र्क काफ़ी ज़्यादा हमें अच्छा लग सकता है और कामयाब भी है। और वहीं पे अगर हम बात करें फ़ोन की रिकॉर्डिंग की, तो हमारे पास ऐसे कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगर हम तेज़ बोलेंगे तो तेज़ आवाज़ आएगी, कम धीरे बोलेंगे तो धीरे आवाज़ आएगी। तो सिंपल सी बात है, अगर आपका तो बजट है 2000 से ढाई हज़ार की रेंज का, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप सिंपल एक बोया का माइक ले सकते हैं जो आप अपने फ़ोन में या फिर आप अपने कैमरा में कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको एक लेवलियर माइक चाहिए, कॉलर माइक चाहिए, तो आप 500 से 1000 की रेंज में ले सकते हैं। कोई भी माइक जिसकी 20 फुट 30 फुट की रेंज की केबल होती है जो आप अपने कैमरा में लगा सकते हैं, और वो वायर आप अपनी जेब में या कॉलर में, टी शर्ट के अंदर, शर्ट के अंदर आप लगा के आप अपनी वीडियोस बना सकते हैं। अगर तो आपको फाइनल प्रोफेशनल लुक चाहिए अपने बड़े क्रिएटर्स की तरह, तो आपको वायरलेस माइक की तरफ जाना पड़ेगा, जो आपके लिए सबसे बेटर और सबसे ईजी और सबसे अच्छा ऑप्शन है। इसी के साथ आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।